हैलो दोस्तों कैसे हो आप लोग आज हम LED वलफ पिट करेंगे सूपर एक्सल हेंड्रेड में न्यू वाली में इसके अंदर किस तरह से LED वलफ को चार्ज लगा सकते हो यह LED वलफ है इसके खास दोर के करेक्शन किसी को मालूम नहीं है वो डायरेक्ट लगाते है डायरेक्ट ल यह देखो मैंने सुच काटा है सुच लगाना पड़ता क्योंकि तीन तारवाला सुच होता है इसके अंदर वह मैंने सुच काता है और अलग से तार दिखाए देरा मैंने इसी के अंदर ही फिटिंग करा है यह दुआरा से खोल के मैंने इसी के अंदर यह तारों के अंदर डाल दिया है या फिट करने के बाद इसको अपने ही सुच में लगा दो डगर जो मैं फंडा जो होता है आपको जो देखना मिलेगा मैं फंडा मिलेगा अब यह दूसरा देखने के लिए सबसे बड़ी चीछ जो होती है वो है वाइडिंग आप यह तार दिखाए देरा आपक तक इसी के अंदर एक आर्ध का तार देना पड़ेगा आपको इसके यह सुच दिखाए देरा आपको यह है मैं सुच में में सुच में इनलिक और और एक में नहीं आता है तो आपको उसी में से करेंट देके उसी के अंदर से करेंट लेके और जी आपको देना यह पीलग अलग जो तार है एक उसके अंदर देना है इसके अंदर देने के बाद आप वारिंग भी कार सकते हो लेकिन आपका प्रोफर यह बेकार हो जागा आपको दुबार लगाने कि कोई दिक्कत पहुत चाहिए अब यह दिखाए दे रहा है किस तरह से इसके लेट जिलेगी आपको लेट चेक कराता हो यह देखो स्चानधार कि मैंची जो है मैंजरी भाई और इसके अंदर वायरिंग का बात है बंदे क्या है कि ऐसी लगा देते हैं यह पीदेखों कि दिक्कत रोगताती है फिर उसमें फिरिकेत आप दिए कराब में चीज connection है इसके connection पहले करें में के टार दिंति Papad कर्ण ağता है एक किरेंट on the current तो आप इसमें से लगाएगे यह पीले वाला यॉप तर दिखाएजेरा आपड़ाएब़ाबो इसमें लगाना है आपको यह देखो यह दोनों डीपर विपर अराम से विल्कुल वरकाड कर रहे हैं आप लेड भी उसी से ही बंद कर सकते हो सुच सही आपको दूसरा सुच लगाने की जरुवत नहीं